ट्राई करिए इंडिया की बेहतरीन स्टॉक रिसर्च वेबसाइट ticker.finology.in और ढूंढ निकालिए अपना अगला मल्टी बैगर। इस सरकारी स्कीम की अच्छी बात आपको पता है कि ये लोन सच में मिलता है। कई सारी सरकारी स्कीम्स ऐसी होती है ना कि चाहे किसी की भी सरकार हो, वो सिर्फ कागजों पे होती है, लोगों तक फायदा पहुंचता ही नहीं। लेकिन ये स्कीम में आपका फायदा होता है। आजकल के यंगस्टर्स अपना खुद का बिजनेस शुरू करना चाहते हैं। हम सबकी इच्छा होती है कि हम खुद का अपना कोई बिजनेस शुरू करें, लेकिन इसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है पैसा या कैपिटल जो आपको बिजनेस शुरू करने के लिए चाहिए। तो कैपिटल या तो हमारे घर वालों के पास कई बार होता नहीं, कई बार हम उनसे मांगना नहीं चाहते। ऐसे में एक ऑप्शन बचता है बैंक्स का। हम बहुत उम्मीदों से बैंक के पास जाते हैं कि हमें हमारा बिजनेस शुरू करने के लिए लोन मिलेगा, लेकिन बैंक्स ज़्यादातर केसेस में आपसे मांगता है कोई गारंटर या सिक्योरिटी डिपॉजिट या कोलैटरल, और वो अक्सर हमारे पास होता नहीं और हम बैंक से मायूस होकर लौटते हैं। तो आज मैं आपको एक ऐसी स्कीम के बारे में बताने वाला हूं, pradhan mantri mudra yojana, जिसमें कि खुद का कोई शॉप खोलना चाहते हैं या खुद का कोई प्लांट या फैक्ट्री खोलना चाहते हैं, कोई भी पर्पस हो, आपको 10 लाख रुपए तक का लोन मिल सकता है बिना किसी गारंटर या सिक्योरिटी डिपॉजिट के, और ज्यादातर पेपर वर्क ऑनलाइन भी हो सकता है। और इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे तरीके भी बताऊंगा जिससे ये लोन आपको मिले, इसकी चांसेस बढ़ जाएंगी। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं pranjal kamra. आज जानते हैं कैसे खुद के बिजनेस के लिए आप पूंजी इकट्ठी कर सकते हैं फिनोलॉजी में। pradhan mantri mudra yojana क्या है, कौन इस लोन के लिए एलिजिबल है, लोन में इंटरेस्ट कितना लगता है, कितने टाइम के लिए लोन मिलता है और पेपर वर्क क्या करना होता है, जानेंगे ये सब कुछ। शुरू करते हैं कि ये योजना है क्या, pradhan mantri mudra yojana. तो इस स्कीम का पर्पस ये है कि जिन लोगों के पास कोलैटरल देने के लिए नहीं है या कोई गारंटर नहीं है और वो लोग अपना खुद का बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, तो क्योंकि बैंक्स उन्हें लोन्स नहीं देते, तो इस स्कीम के जरिए ऐसे लोगों को लोन मिले, इसके लिए बैंक्स को प्रोत्साहन दिया जाता है। यानी बैंक्स को एक तरीके से ये कहा जाता है कि आप लोन बांटिए बिना सिक्योरिटी या कोलैटरल के, बिना गारंटी के, और अगर कुछ हुआ, मान लीजिए आपका बैंक का पैसा डूब गया और बैंक को रिकवरी नहीं हुई, तो कुछ नुकसान की भरपाई सरकार कर देगी। और इसीलिए बैंक्स इस स्कीम के अंदर लोन्स देने को रेडी हो जाते हैं बिना गारंटी के या बिना कोलैटरल के, क्योंकि कुछ हद तक उनके नुकसान की भरपाई करने के लिए सरकार बैठी है। अब जानते हैं कि कौन ये लोन ले सकता है। हर वो इंसान जो अपना बिजनेस करना चाहता है, जो अपने पाँव पे खड़ा होना चाहता है, कोई व्यापार शुरू करना चाहता है, वो इस लोन के लिए एलिजिबल है।
फिर चाहे आप ट्रेडिंग करना चाहे हो, किसी से सामान लेके आगे बेचना हो वो करना चाहते हो, कोई फैक्ट्री डालना चाहते हो, या फिर कपड़ों की दुकान, किसी इलेक्ट्रॉनिक्स की किसी भी चीज़ की दुकान खोलना चाहते हो, किसी भी तरह का बिजनेस आप करना चाहते हो तो ये लोन आपके लिए है। और आप चाहें ये लोन तो अपनी प्रोप्राइटरशिप या इंडिविजुअल फर्म में ले सकते हैं, आप चाहें तो पार्टनरशिप फर्म में ले सकते हैं, आप चाहें तो अपनी स्टार्टअप कंपनी में भी इस लोन को ले सकते हैं। तो कोई भी एंटिटी के जरिए आप बिजनेस कर रहे हो, ये लोन आपको मिल सकता है। पार्टनरशिप हो, कंपनी हो, इंडिविजुअल हो, इससे लोन मिलने या ना मिलने पे कोई फर्क नहीं पड़ता। अब इंपॉर्टेंट बात, इसमें इंटरेस्ट कितना लगता है? तो interest rate bank to bank थोड़ा बहुत डिफर करता है। आरबीआई के इंटरेस्ट रेट गाइडलाइंस क्या है इस पे डिपेंड करता है, लेकिन आज के हिसाब से अगर मैं बताऊं तो ये लोन आपको लगभग 8 से 9% के बीच में मिल जाएगा। इसमें 2% की सब्सिडी भी अवेलेबल है। अभी कोविड चल रहा है, पैंडेमिक है, तो सरकार ने 2% की सब्सिडी भी निकाली है एक पर्टिकुलर स्कीम में, जो हम आगे डिस्कस करेंगे। तो अब इस लोन को, मुद्रा लोन को 3 कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। अगर आपको 50,000 तक का लोन चाहिए तो उसे कहेंगे शिशु स्कीम। अगर आपको 5 लाख तक का लोन चाहिए तो उसे कहेंगे किशोर स्कीम, और 5 लाख से 10 लाख तक का लोन चाहिए तो उसे कहेंगे तरुण स्कीम। तो जो शिशु स्कीम है जिसमें 50,000 तक का लोन मिलता है, उसमें सरकार ने 2% की इंटरेस्ट सब्सिडी भी अभी निकाली हुई है। यानी शिशु स्कीम में आपको लोन अगर 50,000 तक का चाहिए तो अब आपको वो 6 से 7% के बीच में मिल जाएगा। अगले 12 महीनों तक ये इंटरेस्ट सब्सिडी अवेलेबल रहेगी। अब हम थोड़ा पर्पस को और जान लेते हैं कि किस पर्पस के लिए मिलता है। जैसे अगर आपके पास प्लांट मशीनरी है लेकिन आपको कच्चा माल खरीदने के लिए लोन चाहिए तो क्या मिलेगा? बिल्कुल मिलेगा। इसमें वर्किंग कैपिटल के लिए यानी कच्चा माल खरीदना, सैलरी देना, इस तरह की चीजों के लिए भी लोन मिलता है। और अगर आपको कोई मशीन खरीदनी है, कंप्यूटर खरीदना है, यानी फिक्स्ड एसेट्स खरीदने हैं, उसके लिए भी मिलता है, या दोनों का मिला के जिसे हम कंपोजिट स्कीम कहते हैं उसके अंडर भी मिलता है कि कुछ पैसा आपको कंप्यूटर खरीदने के लिए चाहिए, कुछ पैसा आपको कच्चा माल खरीदने के लिए चाहिए। तो कोई भी आपका पर्पस हो, इस स्कीम में ये कवर होता है। सिर्फ एग्रीकल्चर लोन, खेती किसानी के लिए जो लोन है वो इस स्कीम में अवेलेबल नहीं है, क्योंकि किसानों के लिए बहुत सारी अलग स्कीम्स चल रही हैं, तो उसे इस स्कीम के अंदर पे कवर नहीं किया गया है। अच्छी बात एक और ये है कि 5 लाख तक के लोन पे, यानी शिशु या किशोर स्कीम पे अगर आप इस लोन को ले रहे हैं तो आपको कोई प्रोसेसिंग फी भी नहीं लगती। तरुण स्कीम अगर है तो 0.5% तक की प्रोसेसिंग फी लग सकती है। इसके अलावा जानते हैं कि कितनी अवधि के लिए ये लोन मिलता है, कितने समय के लिए? 1 साल से लेके 5 साल, जैसी आपकी जरूरत है उसके हिसाब से ये लोन आपको मिल सकता है। अब जरूरी सवाल, ये लोन आपको कहां से मिलेगा?
ज़्यादातर बैंक्स, चाहे वो प्राइवेट बैंक्स हों, सरकारी बैंक्स हों, स्मॉल फाइनेंस बैंक हो, यहाँ तक कि NBFC भी हो, तो ज़्यादातर बैंक्स और कुछ नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से आपको ये लोन मिल जाएगा। तो ऑप्शंस की कोई कमी नहीं है, आपके शहर में लगभग सारे बैंक्स में ये स्कीम अवेलेबल है। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने उस सरकारी वेबसाइट का लिंक भी डाला हुआ है जिससे आप ऑनलाइन भी इस स्कीम को अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि अभी सरकार लोगों को घर पे रहने के लिए एनकरेज कर रही है, तो ऐसे में आप एप्लीकेशन ऑनलाइन भी दे सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और आपकी ऑनलाइन एप्लीकेशन आपके शहर में जो बैंक्स ये काम कर रहे हैं उसमें से किसी एक बैंक पे चली जाएगी, जिससे आपका ज़्यादातर काम ऑनलाइन ही हो जाएगा। तो अगर आप चाहें तो ऑनलाइन अप्लाई भी कर सकते हैं। और अब हम जानते हैं कि कुछ वो क्या कदम आपको लेने चाहिए जिससे ये लोन मिलने की आपके चांसेस बढ़ जाएं। सबसे पहली चीज कि पैसा 10 लाख तक का मिल रहा है, इसका मतलब ये नहीं कि आप 10 लाख रुपए मांग लें, कम से कम लोन लें जिससे आपको अप्रूवल की चांसेस बढ़ जाएं। क्योंकि अगर बैंक को ये लगेगा कि ठीक है 1 लाख की ही बात है और अगर पैसा डूबा भी तो उसका नुकसान कम होगा, तो जितना कम अमाउंट होगा बैंक देने के लिए उतना राजी होगा, क्योंकि वो उतना कम रिस्क ले रहा है। दूसरा, जितनी भी पूंजी आपके पास खुद की है, चाहे 5,000 हो, 10,000 हो, 20,000 हो, बैंक को ये दिखाना पड़ेगा कि आप अपना पैसा भी लगा रहे हैं। ऐसा ना हो कि आपके खाते में 1 लाख रुपए पड़ा हुआ है और आपको बिजनेस करने के लिए चाहिए 50,000 रुपए, आप अपने खाते से ना निकाल के बैंक से वो लोन लेना चाहते हैं। ऐसे में बैंक आपकी एप्लीकेशन रिजेक्ट कर देगा, क्योंकि जितने पैसे की आपको ज़रूरत है उससे ज़्यादा पैसे तो आपके अकाउंट में पड़े हुए हैं। तो कम से कम लोन मांगे, लोन मिल रहा है इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा ले लें, उससे आपके चांसेस लोन मिलने के बहुत कम हो जाएंगे। दूसरा, अपने पेपर वर्क को बहुत अच्छा रखें। खास करके मैं आपको बताऊंगा कि इसमें क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए, जैसे KYC documents चाहिए, यानी आपका आधार कार्ड, पैन कार्ड। अगर आपकी एग्जिस्टिंग कुछ इनकम है तो इनकम प्रूफ चाहिए, अगर आपने इनकम टैक्स रिटर्न्स फाइल किए हैं तो इनकम टैक्स रिटर्न्स का ब्यौरा चाहिए। तो जो लोन में नॉर्मल डॉक्यूमेंट्स चाहिए होते हैं, अगर आप ये दिखा रहे हैं कि आप कोई प्लांट या मशीनरी डालने वाले हैं किसी ज़मीन पे, तो उस ज़मीन के कागजात या फिर रेंटल एग्रीमेंट चाहिए अगर आपने ज़मीन रेंट पे ली हुई है। तो जो नॉर्मल कागज़ बैंक पे जाके लोन लेने पे लगते हैं वो कागज़ तो आपके लगेंगे, जिससे ये साबित हो कि आप सच में बिजनेस करने के लिए पैसा ले रहे हैं और आप भाग नहीं जाएंगे। तो सारे बेसिक कागज़ लगेंगे। इसके अलावा एक बिजनेस प्लान डॉक्यूमेंट लगेगा, उसमें आपको कुछ ऐसी डिटेल्स डालनी है कि अगर आपने 5 लाख रुपए मांगे हैं तो वो 5 लाख रुपए आप कैसे यूज़ करने वाले हैं। 2 लाख रुपए के शायद आप कंप्यूटर और कुछ छोटी मोटी मशीन खरीदने वाले हैं, 2 लाख रुपए का आप कच्चा माल खरीदने वाले हैं, लाख रुपए आपको चाहिए अगले 3 महीने की सैलरी पे करने के लिए। तो किस जगह पे किस पर्पस के लिए आप उस पैसे को यूज़ करेंगे उसका पूरा का पूरा ब्यौरा होना चाहिए। इसके अलावा आपके सप्लायर्स की जानकारी, यानी आप माल किससे खरीदेंगे, आपका बिजनेस स्ट्रैटेजी, मार्केटिंग स्ट्रैटेजी कि आप कैसे बेचेंगे, किस दाम पे बेचेंगे। अगर आप 10 रुपये पे खरीदेंगे तो क्या 12 रुपये पे बेच पाएंगे, और अगर 12 रुपये में बेचेंगे 2 रुपये कमाएंगे, तो आपके महीने भर के खर्चे क्या ऐसे हैं कि वो 2 रुपये में आप माल बेच बेच के मुनाफा कमा के बैंक का लोन लौटा पाएंगे। तो ये सारी चीज़ों का एक 4-6 पन्नों का अच्छा सा डॉक्यूमेंट आपको बनाना होगा बैंक को कन्विंस करने के लिए कि वो अपना पैसा आपको दे। ये डॉक्यूमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। जितना अच्छा ये डॉक्यूमेंट होगा उतनी ज़्यादा आपकी चांसेस बढ़ जाएंगी कि आपको ये लोन मिल जाए। इस योजना के बारे में आपको और डिटेल में समझाने के लिए, अप्लाई करने का प्रोसेस, सारी डॉक्यूमेंटेशन, इस बारे में और समझाने के लिए हमने एक ब्लॉग आर्टिकल भी लिखा है। उस आर्टिकल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां जाके इस स्कीम के बारे में आप और डिटेल से जान सकते हैं। अगर इस वीडियो ने आपकी मदद की हो, आप में अब ये उम्मीद जागी हो कि आप सच में पूंजी इकट्ठा करके अपना बिजनेस कर सकते हैं, तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दबा दीजिए सब्सक्राइब बटन को और बेल आइकन को, ताकि इस तरह के और ऐसे वीडियोस जो आपको फ़ायदा पहुंचा सकते हैं वो आपसे मिस ना हो जाए। मैं लाता रहूंगा ऐसे और बहुत सारे वीडियोस। तब तक के लिए this is Pranjal Kamra signing off, bye bye.